पेशन्स या धीरच यह हमारे सक्सेस के लिए बहुत जरूरी है और जो लोग स्ट्रेस में रहते हैं टेंशन में एंग्जाइटी में उनको पेशन्स बिल्कुल ने रहता है धीरच का फल मिठा होता है ऐसा कहा जाता है और हमको धीरच है नहीं हमको सब चाहिए इंस्टंट इंस्टंट इस नेवर कॉंस्टंट तो आज में बात करने वाला हूँ पेशन्स के बारे में मेरा में डॉक्टर दीपक रेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा जैसे मुक्चे तन्यों महाराश्ट में पिछले 40 साल से अकॉला में प्रैक्टिस कर रहा हूँ कर दो हर चीज को टाइम देना ही पड़ता है आप उसको ऐसा फास फॉरवर्ड नहीं कर सकते हैं जो चीज को जितना डाइम लगेंगा उतना डाइम देना ही पड़ेगा मगर इतने इंपेशन्ट हो जाते हैं बस तुरंद रिजल्ट चाहिए और नहीं तो थोड़ा सा करें कि बाद में छोड़ देंगे आप्ने कि चल्दी कर लिया तो फुरे नो मैने मा के पेट में पड़ता है आप भूलेंगे मेरे को टाइम नहीं जल्ली होना जल्ली होना तो ऐसा हुंगा नहीं उसको टाइम उत्ता लगे गई क्यांकि कि आपको पताएं कि Chinese Bambu Tree का एक्जांपल चैनी ज बांबू ट्री का जब जमिन के नीचे उसका बीज लगाते हैं तो उसको जमिन के बाहर आने को 5 साल लगते हैं तो पांस साल उसकी सीचाई करनी पड़ती है, उसका पालन पोशन lleना पड़ता है, पांस साल बाद में वो जमिन के उपर आता है और बाद में पांक हफते में 90 बढ़ जाता है मगर पांस साल आप देखेंगे कुछ भी नहीं हुआ कुछ भी नहीं हुआ कुछ पांस साल तापको कुछ दिखने वाला है नहीं पेशन्स जरूरी है बाद में तो छेटवे साल में वह पूरा पक्का 90 फिट आ जाएगा तो हर जेगा पेशन्स की किमत है और कुछ ke फिजए और बड़ा काम जिब करना है तो टाइम जो लगने वाला है एक कुछ जो थी वह हतनी को मिली और कुछा कि क्या प्रेगघनंट है हमें प्रेगननट हुई यह हैं तो दोनों एक शार प्रेगनन्ट हुई थी दो मेंने बाद में एक लाने चार बच्चों को चले गई कुटिया, बात में और प्रेग्नेंट हो गई, दो महने बात में फिर और चार बच्च्चे पैदा कर लिए। और शर्फ के पास मय आई तो हांती यू कुछ नामो निषाना नहीं इसा। फिर दो मेने बाद में आई, तो फिर और चार बच्चे उसने तब तक पैदा किये थे, तो हातिनी का कुछ भी नहीं हुआ था, तो फिर कुटिया को रहा नहीं गया, उसने पूछा, कि भई मैंने अभी तक तीन भार तो प्रेगिनसी निकाल के मतलब बारा बच्चे निकाल कुछ नामों निशाण की नहीं है। बोले, मैं हातिनी हूँ, और बच्च्चा पैदा करती हूँ, तब यह धर्ती जो है इन वह हिल जाती है, कि काम मैं बड़ा करती हूँ, और बड़ा काम करना है, तो टाइम लगने माला है, आपको पता होंगा कि हातिनी जो है, उसका जो मतलब दो साल के बाद में बच्चा पैदा होता है और कुटिया का जो है वो हर दो मेने में दे सकती है बच्चे पैदा करके तो बड़ा काम करना है तो डिफिनेटली आपको रुकना ही पड़ेगा एक वह जमीन खोद रहा था पानी के लिए जमीन खोदने के बाद में 20 खोदता है और वहां ही पानी लगता नहीं मतलब 20 और 30-30-30-80 फीट उसने खोद दिया जमीन और पानी लगा नहीं एक ही जगए पर 80 फीट जाता था तो पानी शायद लग जयाता था हमको एना धिरश नहीं है पेशेंस नहीं है और उसे कारण फिर हम जल्दी-जल्दी करत है करमल सेंडर्स उसके निर्माता थे उमर के 62 साल में 62 येर्स में उन्होंने एक रेसिपी बनाई केंटू की फ्राइड चिकन की और वो रेसिपी उन्होंने अलग-अलग होटेल्स में रेस्टारंस में जाके लोगों को बताई कि वह देखो कितने अच्छी मने बनाई हैं हैए एक घरनन रेस्टारंट्स ने उनको नकारा कि नहींने हमको अच्छा नहीं लग रहा है एक हजार ji करते कोशिश करते हैं इसकी ए मने नहीं वो रेसिपी को लिया बेचा और बात में तो सब पुरा इतियास है आज करिब करिब 25,000 आउट लेट के हैं और वो बड़े सभी बड़े कंट्रीज में और बड़े शहरों में आपको केसी नजराएंगा इतना बड़ा काम हुआ है यदि कोई वेक्टिया सब बोलता था कि ने केसी हमारे शहर में आके भी करीब करीब सालवर हो गया है और अकॉला जैसे छोटे शहर में केसी खुलता है और बहुत रशमा रहता है थामस अलवा एडिसन दस हजार एक्स्पिरिमेंट्स उन्होंने किये इलेक्रिक बल्प का खोच करने के लिए 99999 बार फेल होगे मगर धिरच तूटा नहीं और उनको जब पूछा तो बोले मैं 99999 ऐसे तरीके मैंने खोजे है कि जो तरीके अपनाते हैं तो इलेक्रिक बल्प की खोच होती नहीं है जेके रोलिंग हैरी पॉर्टर की लिखी का कितना सहन करना पड़ा होंगा कितना नकारा होंगा लोगों ने क आज वहीं की महीं खड़ी रहेगे और आज 50 क्रोड से भी ज़्यादा कॉपीज हैरी पॉर्टर की खप चुकी है और एक बहुत बड़ी नामांकित लिखी का आज दुनिया में पहचाने जाती है तो कितना साथिति कितना continuity हमको रखनी पड़ती है हम एक बार कुछ नो किस बोल दिया तो हम तो बस ऐसे डाउन हो जाते है कि हमको समझ में नहाता भी क्या करना है और हम निकल आएंगे ने मैं गया तो लोगों ने हाँ बोलना चाहिए नहीं नो सुनना पड़ेगा ना सुनना पड़ेगा अपमान सहन करना पड़ेगा और तब आप टिके रहेंगे अब डिफिनेटली आपको सफलता मिलेगी उसके लिए चाहिए धिरच पेशन्स एक लड़का एक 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 जामपल के तौर पर मताता हूं स्टोरी के लड़का जो था तो उसके साथ में एक लड़की देखिए उनकी शादी हुई मैंने देखी मेरे सामने और लड़का एकद कानी बताही कि वही बहुत सारे लड़के मेरे पीछे आते थे और मुझे लोग मैंने ना मैंने ना बोल दिया तो जब जो मैंने लोगों को ना मुद या तो रगए एक लगिस बार ना बोलने के बाद मैं चले गए वापस आये नहीं यह जो अखसर आए मैं किने पार तभी आपको patience रखना ही पड़ेगा, मैंने अभी आपको बता है कि करनल सैंडर्स ने जो इतनी सफलता हासिल किया तो उनका एक वाक्या बहुत ही famous है, कि do all you can and do the best you can, यह आप करते हैं तो definitely आप सफलता की तरफ चले जाएंगे, क्या होता है कि हम impatience क्यों होते हैं, impatient इसलिए ह होते है कि हमको सफलता मिलीगी की नहीं मिलेंगी यह मालूम नहीं रहता है, उसके बारे में बहुत anxious होते हैं, जो को यदि मालूम है कि वो नोकरी मुसे मिल जाएंगे और वो interview में पास हो जाओंगा, तो फिर मुझे टेंशन ही नहीं आएगा, मुझे मालूम है कि वो तो मिलने वाले हैं मुझे, वो नोकरी मुझे मिलने वाले मैं तो पास होने वाले हूं, फिर कौन impatient रहेगा, कोई impatient नहीं रहेगा, impatient हम इतले होते हैं कि हमको result जो है उसके बारे में प्रती attachment रखना मतलब ही यह है कि महाभारत में जैसा घशने बढ़ाता कि कर्म नहीं हो आधिकारास्ते महाफले शुकषक अदाचना, यह हम करते हैं कर्म करते हैं मगर फल की चिंता करते हैं और वो चिंता में impatient हो जाते हैं, अब इसके लिए मेरे पास में और एक तरीका है जो मैं आपको suggest करूंगा वो यह है कि आपको इदी लगता है ऐसा कि जो मैं कर रहा हूं उसका result कैसा है मुझे मालूम नहीं है पता नहीं क्या होगा और आप इदी बहुत impatient हो रहे हैं बहुत बहुत anxious है पता नहीं क्या होगा तो तो बेटर यह है कि आप plan B भी तैर रखो यह आपको मालूम है कि चलो यह फेल होगा तो मेरे पास में backup plan plan B तैर है तो फिर शायद आप बहुती रिलाक्स रहेंगे आपको कोई टेंशन आएंगा नहीं तो plan B तैर करना भी बहुत ज़रूरी है और plan B आपके खिसे में है और आपको मालूम है कि यह मैं करता हूं ठीक है problem नहीं है और सफल हो गया तो तो फिर आप पूरा खेलेंगे और पूरा काम करेंगे क्योंगे आपको एक certainty है पीछे वाली एक हमारे दोस्त हैं उनको हस्पिल के लिए और घर के लिए मकान चाहिए था मकान की किमत करीब करीब सब मिला के दो करोड़ थी वह मैं बैंक का चैर्मन हो तो मेरे पास में आये थे कि बैंक का लोन करवा देना मकले इसलिए थे फिर वह बोले कि मुझे बहुत डर लग रहा है कि मैं लू की नहीं लू इतना बड़ा घर यह होंगा नहीं ओगा क्या होंगा क्या नहीं तो मैंने उनको इतने बोला कि आप ले लो रील स्टेट कभी आपको धोका देंगी नहीं जग भी अच्छे है और आ नहीं हो रहा है और यह बहुत महेंगा हो गया तो मुस्षे कभी आपने बेज देना में ले लूंगा अब चिंता मत करो यह बैकड़ प्लैन्स में आरामसे रहूं जैसे मैंने बोला हुने फटाक से लों कर दिया आज वही मकान की किमत चार करोड़ है डबल हो गई सिर्फ दो साल में निकालते कैं दो करोड़ में बोले क्या बात कर रहे हैं हस रहते लिए तो प्लान भी तयार रखना जरूरी है और आपके पास में थी प्लान भी तयार है त आपका पेशन्स बना रहेगा क्या है कि 10 में से 9 बिजिनेस एड दे इंड व टेन यहाज हो जाते हैं 90 पर से बिजिनेस फिल होते हैं और फिर आपको उतनी पेशन्स नहीं है उतना धीरज नहीं है कि आप वहां डिटे रहेंगे आप खोड आलते हैं अपना धीरज तो यह की आपके पास में बैककप प्लैन त्यार होंगा तो फिर डेफिनिटी या वहां टीके रहेंगे जैसे आप कार लेके जा रहे है और देखो कार कि पंक्चेर होगी तो आपके पास में बैकक प्लैने कौन सा इकी स्टेफ नहीं है कोई अपरॉबल्म नहीं है आप रिलाक्स आपके पास में बहुत बड़ा गोल है तो आप क्या कर सकते हैं जो गोल को ब्रेकप कर दो चोड़े-चोड़े-चोड़े-चोड़े-गोल्स आप हासिल करो ताकि आपको एक आपको चोड़े पास में बहुत करेंगे यह महने में और देखेंगे क्या करना तो फिर पचास लग आपको लगता है कि अच्छी है भले हो जाएगा और फिर वहाँ करेंगे ता आपको एक गोले तो टेंशन आता है तो वो उसको ब्रेक अप करेंगे और वो एजी अच्छिव करते जाएंगे तो आपका कॉंफरेंस बढ़ता जाएंगा और आपका पेशन स्टिका रहेगा तो भी एक करना जुरूई है कि अपने गोल्स को ब्रेक अप करो अब बेखा है कि सरकस में जब जुले पे जो खेल खेलते है तो उनके पास में वेक अप्लान रहता है एक सरकस में मैंने बीच में कर निऊ सुनी थी कि वो जाली रहती है नीचे नेट वही खरब थी जैसा जूले से हाथ चुड़ गया उसका वह जाली भी खरब थी उससे से एकदम जमीन पर ही आ गया हो और मर गया तो जूले पर जो लोग रहते हैं उनके लिए बैक अप प्लान कह रहता है कि नीचे जाली है कुछ भी हो गया तभी नीचे वह जाली बैक अप में क्या है वह आप देखते हैं तो डेफिनिटली आपका पेशन्स बना रहेगा और दूसरा है कि वही आपको पेशन्स रखना है तो डेफिनिटली आपको प्लैनिंग अच्छी करने पड़ेगी अच्छी बनाने पड़ेगी तो प्लैन जो है वह आपके पास में ताहर है पूरा और अबिस्टेप में आपके पास में एक्दम रिजुलाइजन इतेर प्लैन कर तो आपका पेशं बना रहे आपके पास में SAY таких का प्रेशन नीए प्रेश्र नीएme आपके पास में बहुत फीडम घुर्द पार ये मतलब कोई कि है आपके पास में सब्पोर्टिंग और पीछे मतलब करने वाले तो यह सब बाते आपके पास में है तो आपको डर निर्ञेगा फियर नहीं और जितना patience से आप खेलोगे, जितना शान्ती से खेलोगे, जितना दिमाख शान्त रखोगे, उतना अच्छा काम होगा, अच्छा quality वर रखोंगा और आप सफलता पाऊगे. तो धिरश का फल मिटा होता है पेशन्स रखो और पेशन्स के लिए जो भी मैंने अभी स्टेप्स बताई वे दिया आप करते हैं तो डेफिनेटली आप सफलता की और चले जाएगे वीडियो आपको इच्छा लगाता है जो लोगों को शेर करो थेंक यू बेरी मच्छ